हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे phonepe se train ticket kaise book करते हैं। दोस्तों, अगर आप भी phonepe app से ट्रेन का टिकट को बुक करना चाहते हैं, confirm ticket book करना चाहते हैं तो सही वीडियो देख रहे हैं। इस वीडियो में दोस्तों आपको कंप्लीट जानकारी दूंगा स्टेप बाय स्टेप करके कैसे आप अपने phonepe account से ट्रेन का टिकट को बुक करेंगे अपने लिए या अपने किसी फैमिली मेम्बर्स के लिए। बस आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा। अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो यहाँ पर मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ, यहाँ पे आप सिर्फ पाँच मिनट के अंदर अंदर आप अपना train ticket को यहाँ पर बुक कर सकते हैं। train ticket book करने के लिए सिंपली आपको अपना phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। जैसे आप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपके सामने इसका इंटरफेस आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर train ticket को बुक करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। जैसे आप यहाँ पर नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ट्रेंड्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ट्रेंड्स का लोगो देखने को मिलेगा। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस जगह क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर लोडिंग लेगा, आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होके आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने मिलेगा इंटर फ्रॉम इंटर टू, यानी कहाँ से कहाँ तक जाना चाहते हैं। सबसे पहले आपको उस स्टेशन का नाम को आपको यहाँ पर फिलअप करेंगे। उसके बाद आप जहाँ तक जाना चाहते हैं यहाँ पर आपको फिलअप करेंगे। सबसे पहले आप देखेंगे इंटर फ्रॉम, आपको इस जगह क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आप ऊपर साइड आपको देखने मिलेगा search for a city station. आपको क्या करना है, इस जगह आपको ऊपर में सर्च में क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको उस स्टेशन का नाम को आपको सर्च करना जहाँ से आप जाना चाहते हैं। जैसे मैं कटिहार से कोलकाता जाना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं सबसे पहले कटिहार लिखता हूँ। जैसे आप यहाँ पर कटिहार लिखेंगे, यानी आप अपना स्टेशन जैसे लिखेंगे, लिखने के बाद यहाँ पर नीचे में आपका स्टेशन शो करने लगेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मेरा कटिहार जंक्शन यहाँ पर ऊपर में शो कर रहा है। बस सिंपली क्या करेंगे, आपको अपना स्टेशन पर क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फ्रॉम यानी आपका यहाँ पर अपना स्टेशन का नाम यहाँ पर फिलअप हो जाएगा। उसके बाद आपको देखेंगे इंटर टू यानी कहाँ तक जाना चाहते हैं, तो इंटर टू में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे मैं यहाँ पर फिर से सर्च फॉर सिटी स्टेशन यहाँ पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद जैसे मैं कोलकाता जाना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं कोलकाता लिखता हूँ, के ओ एल के ए टी ए। जैसे कोलकाता लिखा हूँ तो कोलकाता में यहाँ पे बहुत सारा स्टेशन है, जैसे कोलकाता हावड़ा जंक्शन है, सियालदा है, यहाँ पर बहुत सारा है। जैसे मैं हावड़ा जाना चाहता हूँ, कोलकाता हावड़ा स्टेशन, तो यहाँ पर मैं कोलकाता हावड़ा जंक्शन चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे, आपको देखने मिलेगा डेट यानी कैलेंडर। यहाँ पर आपको डेट चूज़ करना है, यानी किस डेट को आपको जाना है, किस डेट का टिकट को बुक करना है। तो सिंपली क्या करेंगे, आपको इस जगह यहाँ पर डेट में क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक कैलेंडर खुल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको कैलेंडर शो होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर साइड आपको देखने मिलेगा मंथ। तो यहाँ पर आप एक एरो देखेंगे, इस एरो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका मंथ चेंज हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे अप्रैल आ चुका है। पहले क्या था, यहाँ पर मार्च था, अप्रैल, मई, यहाँ पर आप एरो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका मंथ चेंज होते जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर मैं मार्च ही रहने देता हूँ। मार्च में मैं कितना मार्च को जाऊँगा, जैसे मैं 30 मार्च को जाना चाहता हूँ, 30 मार्च का टिकट को बुक करना चाहता हूँ, तो सिंपली यहाँ पर मैं 30 पे क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे में देखेंगे ओके का बटन है, बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस ओके बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका टू यानी आपका फ्रॉम टू और डेट फिलअप करने के बाद उसके बाद आपको नीचे में देखेंगे सर्च ट्रेंड्स, बस क्या करेंगे सिंपली आपको सर्च ट्रेंड्स पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कटिहार से कोलकाता के लिए यानी आप जहाँ का भी train ticket book कर रहे हैं, जितना भी ट्रेन होगा यहाँ पर सारा ट्रेन आपको शो करेगा। तो यहाँ पर कटिहार से कोलकाता के लिए सिंपली यहाँ पर तीन ही ट्रेन शो कर रहा है, तीन ही ट्रेन यहाँ पर कटिहार से कोलकाता जा रहा है। एक तो यहाँ पर देखेंगे आपको ट्रेन का नेम और ट्रेन का नंबर आपको शो करेगा ऊपर साइड देखेंगे, जो कि ये है कटिहार हावड़ा एक्सप्रेस, यहाँ पर ट्रेन का नंबर और ट्रेन का नाम शो कर रहा है। उसके बाद नीचे में देखेंगे ये है जोगबनी कोलकाता एक्सप्रेस, यहाँ पर ट्रेन का नंबर ट्रेन का नेम शो कर रहा है। तो यहाँ पर आपको देख लेना, यानी आपको जो भी ट्रेन से आपको सफ़र करना है, जो भी ट्रेन का टिकट को बुक करना है, यहाँ पर सबसे पहले आपको उस ट्रेन को देख लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पर बुक करने वाला हूँ कटिहार हावड़ा एक्सप्रेस में इसी इसी ट्रेन पे। तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप नीचे देखेंगे हाटे बाजारी एक्सप्रेस, यहाँ पर भी train ticket आप बुक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर आपको सबसे पहले चेक कर लेना है कि आपका जो train ticket book कर रहे हैं वो सीट अवेलेबल है या नहीं है। यहाँ पे स्लीपर में बुक कर सकते हैं, थर्ड एसी में बुक कर सकते हैं, सेकंड एसी में बुक कर सकते हैं, सबका अलग अलग कोटा बना हुआ। जैसे यहाँ पर देखेंगे सेकंड सीटिंग स्लीपर है, यहाँ पर ये स्लीपर हुआ आपको, ये हुआ थर्ड एसी हुआ, ये सेकंड एसी हुआ। तो यहाँ पर आपको ये चेक कर लेना। जैसे मैं स्लीपर में बुक करने वाला हूँ तो स्लीपर यहाँ पर ऊपर साइड देख सकते हैं, जो कि कटिहार हावड़ा एक्सप्रेस में स्लीपर में यहाँ पे सीट अवेलेबल है 181 यानी 181। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जहाँ पर भी ए वी एल ग्रीन आपको शो होगा तो समझ जाना कि टिकट अभी अवेलेबल है। यहाँ पर देखेंगे ए वी एल एक सौ इक्यासी यानी एक सौ इक्यासी सीट खाली है। ए वी एल मतलब होता है आपका अवेलेबल, यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म दिया हुआ अवेलेबल, यहाँ पर आपको ये देख लेना है। यहाँ पर देखेंगे नॉट अवेलेबल है, यहाँ पर देखेंगे waiting list W L, W L हुआ आपका वेटिंग लिस्ट। तो यहाँ पर आपको देख लेना है कि अवेलेबल सीट है या नहीं है, तब जाके आपको बुक करना, तब आपका कंफर्म टिकट बुक होगा। तो यहाँ पर देखेंगे ए वी एल मतलब होता है यहाँ पे इस जोगबनी कोलकाता एक्सप्रेस में ए वी एल यानी 53 सीट अभी खाली है। उसका देखेंगे हाटे बाजारी एक्सप्रेस में जो कि यहाँ पे अवेलेबल है, यहाँ पे 35 यानी 35 सीट खाली है। इधर यहाँ पे सेकंड ए सी सब में क्या है, यहाँ पर वेटिंग है। यहाँ पर, यहाँ पर आपको चांस भी देखने मिलेगा कितना परसेंट चांस है बुक होने का, यानी वेटिंग लिस्ट में। तो यहाँ पर आपको ये चेक कर लेना है, जिसमें ए वी एल हो तो समझ जाना कि वो टिकट आपका कंफर्म बुक होने वाला है। तो सिंपली यहाँ पर मैं दिखाने के लिए आपको कटिहार हावड़ा एक्सप्रेस को बुक करने वाला हूँ। सिंपली मैं यहाँ पर स्लीपर में, इसमें क्या करेंगे आपको यहाँ पर इस जगह क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना नंबर फिलअप करेंगे, जो भी नंबर होगा आपका मोबाइल नंबर, यहाँ पर सिंपली मोबाइल नंबर को फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर को फटाफट फिलअप कर लेता हूँ।
यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर को फिलअप करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर नीचे में देखेंगे लॉगिन का बटन है, बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके नंबर पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर सही सही फिलअप करेंगे। यहाँ पर मेरे नंबर पर ओटीपी आ चुका है, मैं अपना ओटीपी को यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना ओटीपी को फिलअप करने के बाद सिंपली आपको नीचे में देखेंगे वेरीफाई का बटन है, बस क्या करेंगे आपको वेरीफाई में क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर वेरीफाई में क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से लोडिंग लेगा, उसके बाद फिर से आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। फिर से दोबारा आपको क्या करेंगे, आपको स्लीपर में दोबारा क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। यानी मैंने 30 मार्च का यहाँ पर टिकट को बुक करने वाला हूँ, तो यहाँ पे देखेंगे 30 मार्च, 31 मार्च, 1 अप्रैल, 2 अप्रैल, इस तरह से शो कर रहा है। यानी टिकट यहाँ पर खाली है, देख सकते हैं इस तरह से। तो 30 मार्च में अवेलेबल में 181 यानी 181 सीट खाली है, जो कि इसका जो किराया है देखेंगे यहाँ पर दो सौ पैंसठ रुपये यहाँ पर शो कर रहा है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, आपको इस बुक बटन पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पैसेंजर का डिटेल्स फिलअप करना है, यानी किसके लिए टिकट बुक कर रहे हैं, अपने लिए बुक कर रहे हैं तो आपको अपना डिटेल्स वगैरह फिलअप करना है, या अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए बुक कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपना फैमिली मेम्बर्स का डिटेल्स को फिलअप करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे पैसेंजर डिटेल्स, उसी के नीचे देखेंगे मेल फीमेल। तो अगर आप मेल हैं तो मेल में टिक करेंगे, अगर आप किसी लेडीज़ का बुक कर रहे हैं तो लेडीज़ में फीमेल में टिक करेंगे। जैसे मेल है तो यहाँ पर मैं मेल पे टिक कर लेता हूँ। उसके बाद देखेंगे यहाँ पर आपको फुल नेम, यानी आपको अपना नेम आपको यहाँ पर फिलअप करेंगे। जिनका भी टिकट को बुक करें उनका नेम आपको यहाँ पर सही सही फिलअप कर देंगे। उसके बाद देखेंगे एज, यहाँ पर क्या करेंगे उनका आपको एज फिलअप करेंगे, यानी कितना एज है, तो यहाँ पर क्या करेंगे उनका एज फिलअप कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे आपको देखने मिलेगा बर्थ प्रीफरेंस, तो क्या करेंगे इस बर्थ प्रीफरेंस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप कौन सा सीट लेना चाहते हैं यहाँ पर आपको चूज़ करना, लोअर बर्थ यानी नीचे लेना चाहते हैं, या मिडिल बर्थ यानी बीच में लेना चाहते हैं, या अपर बर्थ यानी ऊपर लेना चाहते हैं, या साइड लोअर लेना चाहते हैं, या साइड अपर लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको चूज़ कर लेना है। तो जैसे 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 मैं यहाँ पर लोअर बर्थ यानी नीचे में लेना चाहता हूँ, नीचे वाला सीट, तो लोअर बर्थ पर टिक कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करेंगे, यहाँ पर आपको देखने मिलेगा सेव करने का बटन, बस क्या करेंगे सिंपली आपको सेव बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका एक पैसेंजर यहाँ पर आपका ऐड हो चुका है। यहाँ पर देखेंगे मेरा यहाँ पर नेम आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर साइड, यानी मेरा एक पैसेंजर यहाँ पर ऐड हो चुका है। अगर आप और भी पैसेंजर को ऐड करना चाहते हैं और लोगों का टिकट को बुक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे नीचे देखने मिलेगा आपको ऐड एडल्ट फाइव प्लस ईयर्स। तो यहाँ पर क्या करेंगे आपको यहाँ पर क्लिक करके और भी पैसेंजर का यहाँ पर डिटेल्स वगैरह आप फिलअप कर सकते हैं, उनका पैसेंजर डिटेल्स यहाँ पर ऐड करके उनका भी टिकट को यहाँ पर एक साथ बुक कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पर मैं एक ही टिकट को बुक करने वाला हूँ, तो सिंपली यहाँ पर मैं इसको डिलीट करता हूँ। उसका दोस्तों यहाँ पर डिटेल्स फिलअप करने के बाद पैसेंजर का डिटेल्स हो या आप अपना डिटेल्स हो यहाँ पर फिलअप करने के बाद सिंपली आपको नीचे में देखेंगे आपका देखने को मिलेगा मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो करेगा। अगर आप पैसेंजर का मोबाइल नंबर देना चाहते हो तो इस पर टिक करके पैसेंजर का मोबाइल नंबर आप फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे देखेंगे इंटर ईमेल आईडी, अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो यहाँ पर आप ईमेल आईडी फिलअप कर सकते हैं, अन्यथा इसको आप छोड़ सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं इसको छोड़ देता हूँ। उसके बाद क्या करेंगे, आपको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। जैसे नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर तीन ऑप्शंस देखने मिलेगा। एक देखने मिलेगा F C F full refund on cancellation to bank account, उसके बाद देखेंगे F C S maximum cancel any time, उसके बाद देखेंगे no I don't want to free cancellation. तो दोस्तों यहाँ पर मैं तीनों का मतलब आपको समझा देता हूँ। अगर आप एफ सी एस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बावन रुपये यानी फिफ्टी टू रुपीज़ आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा आपको देना होगा। ये क्या मतलब होता है, जब आप सोचेंगे आप जैसे मान लीजिए आप train ticket book किए और बाय the way आपको क्या करना है, आपको टिकट को कैंसिल करना है। कैंसिल करेंगे तो आपका क्या होगा, फुल रिफंड आ जाएगा, जितना आपका टिकट का किराया होगा आपका पूरा रिफंड आ जाएगा अगर आप एफ सी एस में टिक करेंगे। अगर आप no I don't want to free cancellation यहाँ पर टिक करते हैं तो आपका क्या होगा, जितना कैंसिलेशन का चार्ज होगा, जितना फिफ्टी परसेंट आपको वापस आएगा, फिफ्टी परसेंट क्या होगा आपका वहाँ पर काट लिया जाएगा। अगर आप एफ सी एस में क्लिक करेंगे तो आपका जितना भी आपका टिकट का किराया होगा आपका रिफंड आ जाएगा, लेकिन बावन रुपये आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। तो अगर आप क्या करेंगे, अगर आप कैंसिल नहीं करना चाहते हैं टिकट, train ticket का, तो यहाँ पर क्या करेंगे, no I don't want to free cancellation पर टिक कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इस टिकट को कैंसिल करने वाला हूँ, क्योंकि मैं आपको दिखाने के लिए इस टिकट को बुक कर रहा हूँ। तो सिंपली मैं F C F, F C F में क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना, आपको क्लिक करना no I don't want to free cancellation, आपको यहाँ पर टिक करेंगे क्योंकि आपको टिकट कैंसिल नहीं करना है। तो यहाँ पर अपना सारा डिटेल्स को फिलअप करने के बाद उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। जैसे नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे प्रोसीड का बटन है, बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ईमेल आईडी देना नेसेसरी है, यानी आपको यहाँ पर ईमेल आईडी भरना है, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं रेड कलर का आ चुका है कि यानी आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पर भरना ही होगा। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना ईमेल आईडी भर लेता हूँ। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी भरने के बाद सिंपली आपको फिर से स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद दोस्तों आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखेंगे IRCTC user ID. दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, train ticket आप phonepe से book कर रहे हैं, गूगल पे से या पेटीएम से, यानी किसी भी ऐप से आप बुक कर रहे हैं तो आपके पास IRCTC का अकाउंट होना चाहिए। अगर आपके पास IRCTC का अकाउंट नहीं होगा तो यहाँ पर आप train ticket को बुक नहीं कर पाएंगे। अगर आपने अभी तक IRCTC में अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किए, अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा, उस लिंक पर आप क्लिक करके जान सकते हैं IRCTC का अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं, IRCTC का अकाउंट कैसे बनाते हैं। अगर आप अपने PhonePe अकाउंट भी नहीं बनाए, PhonePe अकाउंट भी क्रिएट करना चाहते हैं तो इसके लिए मैं भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां पर आप जान सकते हैं PhonePe अकाउंट कैसे क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर मेरा लॉगिन है पहले से IRCTC अकाउंट, देख सकते हैं यहाँ पर मेरा नेम शो कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, आपको देखने मिलेगा I remember पासवर्ड, बस क्या करेंगे, I remember password पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा, आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं टोटल पे, यानी मुझे टोटल पे करना होगा तीन सौ छप्पन रुपये, यानी थ्री फिफ्टी सिक्स रुपये मुझे यहाँ पर पे करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे में देखेंगे कंटिन्यू का बटन है, बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना, आपको नीचे में देखेंगे, देखने को मिलेगा प्रोसीड टू पे। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना, आपको यहाँ पर बैंक चूज़ करना है, यानी कौन सा बैंक, अगर आपके फ़ोन पे अकाउंट पे दो तीन बैंक लिंक है तो यहाँ पर आपको फ़ोन पे आपको बैंक चूज़ कर लेना, कौन कौन सा बैंक से अपना पेमेंट करना चाहते हैं। तो सिंपली यहाँ पर मेरा पहले से यहाँ पे बैंक पे टिक है। उसके बाद नीचे में देखेंगे पे का ऑप्शन है, बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस पे पे क्लिक करेंगे। जैसे पे पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना PhonePe Ka UPI Pin आपको यहाँ पर टाइप करना होगा, यानी PhonePe Ka you UPI Pin आपको यहाँ पर भरना होगा। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना PhonePe Ka UPI Pin भर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना PhonePe Ka UPI Pin भरने के बाद आपको नीचे में देखेंगे राइट का ऑप्शन है, बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस राइट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा, आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मेरा पेमेंट सक्सेसफुली यहाँ पर हो चुका है, आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। यहाँ पर आपको पेज वगैरह रिफ्रेश वगैरह कुछ नहीं करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने मिलेगा, आपको देखने मिलेगा यू, यूज़र आईडी, यानी आपका IRCTC का यहाँ पर यूज़र आईडी आपको शो करेगा। उसके बाद नीचे देखेंगे पासवर्ड, यानी आपको इस बॉक्स पे क्या करेंगे, आपका IRCTC Account का जो भी पासवर्ड होगा उस पासवर्ड को आपको इस बॉक्स पे सही सही फिलअप करेंगे। उसके बाद नीचे में देखेंगे कैप्चा, इस कैप्चा का इस कैप्चा को आपको इस बॉक्स पे सही सही फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना IRCTC का पासवर्ड और कैप्चा को फिलअप कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना IRCTC का पासवर्ड और कैप्चा को फिलअप करने के बाद सिंपली आपको नीचे में देखेंगे सबमिट का बटन है, बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा, आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मेरा सक्सेसफुली ट्रेन का टिकट यहाँ पर बुक हो चुका है। आपको एक एसएमएस भी आ जाएगा, वहाँ पर आपको एसएमएस में आपका पीएनआर नंबर, आपका सारा कुछ आपको यहाँ पर देखने मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे यहाँ पर सारा कुछ देखने मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो कन्फर्म हो चुका है। उसके बाद कोच नंबर एस फाइव है, सीट नंबर मेरा यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सिक्सटी यानी साठ है और बर्थ है मेरा लोअर बर्थ यानी नीचे में। यहाँ पर आपको इस तरह से शो करेगा। उसके बाद अगर आप इस टिकट का पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप नीचे देखेंगे, यहाँ सॉरी ऊपर देखेंगे डाउनलोड कर देखेंगे डाउनलोड टिकट, इस पर टिक करेंगे। इस पर टिकट, इस पर टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, आपका जो टिकट का पीडीएफ होगा ये आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा। और दोस्तों आपके IRCTC Account में जो भी ईमेल आईडी लिंक होगा उस ईमेल आईडी में भी आपको टिकट का पीडीएफ वहाँ पर आपको मिल जाएगा, यानी आपको टिकट का पीडीएफ वहां पर भेज दिया जाता है। आप यहां पर स्क्रॉल करके आएंगे तो यहां पे सारा कुछ आपको शो करेगा, आपका कितना बर्थ है सारा कुछ आप यहां पर देख सकते हैं। यहां पर देखेंगे बुक अनदर टिकट, अगर आप और भी टिकट बुक करना चाहते हैं यहाँ पे टिकट और भी टिकट बुक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका ऊपर साइड देखेंगे आपका पीएनआर नंबर आपको शो करेगा। देख सकते हैं यहाँ पर मेरा पीएनआर नंबर शो कर रहा है। डाउनलोड टिकट पर क्लिक करके यहाँ पर आपका टिकट जो होगा यहाँ पर आपका डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपली अगर आप अपना टिकट का पीडीएफ को देखना चाहते हैं, आपके IRCTC में जो भी मेल आईडी लिंक होगा, ईमेल आईडी लिंक होगा, उस ईमेल पे आपको टिकट का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। सिंपली यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद सिंपली मैं अपना जीमेल एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मुझे यहाँ पर दो मेल आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कन्फर्म टिकट का। तो सिंपली यहाँ पर मैं इस मेल को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मुझे यहाँ पर सारा कुछ यहाँ पर देखने मिल रहा है। यहाँ पर मेरा पी एन आर नंबर मिल रहा है, उसके बाद कंफर्म टिकट आईडी मिल रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे कोच नंबर, स्लीपर है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देखने मिलेगा आपका सारा डिटेल्स वगैरह देखने मिलेगा। कंफर्म है, एस फाइव है और यहाँ पे सिक्सटी है, लोअर बर्थ है, टिकट का कितना किराया, सारा कुछ आपको देखने मिलेगा। उसके बाद आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे सबसे नीचे आ जाएंगे। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका टिकट का पीडीएफ आपको नीचे शो करेगा, यहाँ पर देख सकते हैं। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको इस पीडीएफ पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर पीडीएफ आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मेरा पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है। मैं यहाँ पे इसको पीडीएफ को फिर से दोबारा क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि मेरा पीडीएफ यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर आपका टिकट इस तरह से आपको शो करेगा। यहाँ पर आपका टिकट में सारा डिटेल्स वगैरह सारा कुछ आपका शो करेगा, आपका नेम वगैरह, आपका एज वगैरह, आपका कितना यहाँ पे बुकिंग स्टेटस यहाँ पर देख सकते हैं। थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ। जूम कर जूम करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे आपका यहाँ पर करेंट स्टेटस, यहाँ पर बुकिंग स्टेटस देखेंगे, कन्फर्म है, एस फाइव है, लोअर है, लोअर बर्थ है, सिक्सटी है। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से phonepe से घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ट्रेन का टिकट यानी कंफर्म train ticket आप इस तरह से बड़ी आसानी से बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस तरह का हेल्पफुल जानकारी और लेना चाहते हैं चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको कुछ पूछना हो, कुछ क्वेरीज तो कमेंट बॉक्स कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।